शिर्गुल महराज मंदिर में दर्षन करने आए भक्तों की मन में अगर किसी प्रकार की समस्या या उल्जन हो तो शिर्गुल महराज अपने भक्तों की हर समस्या का समाध्डान करते हैं शिर्गुल महराज मंदिर के पुजारी भगवान को साक्षी मान कर भगतों के प्रशनों का समाधान करते हैं क्या है शिर्गुल महराज के मंदिर का महत्वा और क्या है यहां की कहानी देखें हिमाचल प्रदेश जितना प्राक्रेतिक रूप से खुबसूरत है उतना ही यहां पर देवी देवताओं के पवित्र स्थान भी मौजूद है इसलिए हिमाचल को देभूमी भी कहा जाता है हिमाचल के सिर्मौर में शिर्गुल महराज का मंदिर है जो पहडों में सबसे उंच चोटी चूरधार पर स्थित है मंदिर में स्थापित भगवान शिफ को सिर्मौर और चौपाल का देवता की रूप में स्थानिय लोग जानते है इस मंदिर को लेकर स्थानिय लोगों के अंदर बेहत अटूट आस्था और श्रद्धा है और ऐसा कहा जाता है कि शिर्गु शिर्गुल महराज भक्तों की समस्या का करते है समधान क्या है मंदिर के कहानी मानिता है कि जब आदी शंकराचारे जब हिमाचल प्रवास पर आए थे तब उन्होंने इस उची पहड़ी पर एक शिवलिंग की स्थापना की थी और तभी से ये मंदिर प्रचलित है इस पहड़ी पर एक विशाल पत्थर है जिसको लेकर पौरानी कथाओं में कहा गया है कि यहां भगवान शिव अपने परिवार के साथ निवास करते थे वही मंदिर को लेकर एक और कथा प्रचलित है जिसके अनुसार प्राचीन समय में चूरू नाम का एक शिव भगत अपने बेटे के साथ इस मंदिर में दर्शन करने के लिए आया करता था एक दिन अचानक एक विशाल सांप निकला और चूरू और उसके बेटे को डसने के लिए आगे बढ़ा तब ही चूरू ने भगवान शिव को याद करते हुए अपने प्राणों की रक्षा की गुहार लगई चूरू की गुहार पर एक विशाल पत्थर आकर उस सांप के उपर गिर गया और इस तरीके से चूरू और उसके बेटे के प्राणों की रक्षा भगवान शिवने की कहा जाता है कि इस घटना के बाद से इस थान को चूरधार के नाम से भी जाना जाने लगा कैसे पहुँचे चूरधार चूरधार परवत साल भर बरफ से घिरा रहता है ऐसे में यहां आने के लिए गर्मियों का मौसम सबसे सही है चोड़धार परवत पर पहुंचने के लिए नौराधार होकर जाना सबसे सही रास्ता बताया गया है जो की यहां से 14 किलोमीटर दूर स्थित है